हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। आज हम भिन्नों का जोड़ सीखेंगे और इसमें भी भिन्नों के जोड़ में मिश्र संख्या, जो मिश्र भिन्न होते हैं उन संख्याओं का जोड़ सीखेंगे और बहुत सिंपल तरीके से सीखेंगे फ्रेंड्स। इस मिश्र संख्या वाले भिन्न को हम दो मेथड से यहाँ पे सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपके सामने ये तीन से ही दो बटा के चार प्लस दो से ही एक बटा के छः प्लस एक से ही एक बटा के जो बारह है इसको जोड़ना है। तो फ्रेंड्स इसको स्टार्ट करने से पहले कुछ आपको बेसिक कंसेप्ट बताते हैं। जैसे कहीं पे भी आपको दो सही दो बटा के मान लीजिए चार लिखा है तो इसको पहले भिन्न के रूप में लिखना है। ये मिश्र मिश्र भिन्न है और इसको सिर्फ भिन्न के रूप में लिखना है। कैसे लिखेंगे फ्रेंड्स, इसके लिखने का तरीका होता है कि चार के गुणा दो में करेंगे और दो इसमें जोड़ देते हैं। देखिए चार के गुणा दो में करेंगे और दो इसमें जोड़ेंगे तो चार दुना के आठ, आठ दो दस, दस बटा के चार, ऐसे लिखा जाता है। इसको लिखने का तरीका आपको पता होना चाहिए कैसे लिखते हैं कि चार के गुणा दो में करेंगे कितना होगा, चार दुना के आठ होगा, आठ में जब दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा दस, यानी दस बटा के चार होगा। तो फ्रेंड्स इसी तरह यहाँ पे हम सभी को चेंज करेंगे। ये आपका फर्स्ट मेथड होगा। इसके बाद हम सेकंड मेथड भी बताएंगे और बहुत सिंपल तरीके से बताएंगे फ्रेंड्स। देखिए इसमें करना क्या है, इसमें क्या किया जाए, देखिए इसका गुणा इसमें कीजिए, चार का गुणा तीन में करेंगे, चार तीन बारह, और बारह में जब दो जोड़ेंगे तो कितना होगा चौदह होगा, यानी चौदह बटा के चार लिखेंगे। धन का चिन्ह धन का देंगे। देखिए छः का गुणा दो में करेंगे, छः दूना के बारह, बारह एक तेरह, तेरह बटा के छः करेंगे, प्लस बारह के गुणा एक में करेंगे, बारह के बारह, बारह एक तेरह, यानी तेरह बटा के बारह करेंगे फ्रेंड्स। अब इसके बाद फ्रेंड्स क्या करना है कि इसके बाद इसको हर को देखा जाता है कि हर समान है कि अलग अलग है, तो यहाँ हर अलग अलग है। जब हर अलग अलग है तो क्या करेंगे, इसका हम लघुत्तम समापवर्तक लेके यानी कि एलसीएम लेके इसके हर को पहले बराबर किया जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बताते हैं कि एलसीएम कैसे निकालते हैं। चार, छः और बारह का जब एलसीएम निकालेंगे तो सर्वप्रथम सबसे छोटी संख्या से कटाते हैं। तो देखिए दो से कटेगा, दो दूना के चार, दो तीन छः, दो छः का बारह, फिर दो से कटाएंगे, दो एक दो, तीन नहीं कटेगा, तीन उतारेंगे, दो तीन छः, अब तीन से कटेगा, तीन से कटाइए एक एक एक, यानी दो गुणे दो गुणे दो कितना होगा फ्रेंड, दो गुणे तीन होगा, तीन दूना के छः दूना के बारह, यानी आपका एलसीएम कितना आ गया फ्रेंड्स बारह। यहाँ पे आप बारह लिखेंगे। इसके बाद क्या करना होता है फ्रेंड्स, इसका भाग इसमें देते हैं, यानी कि इस वाले हर का भाग इसमें देते हैं। तो जब चार का भाग बारह में देंगे फ्रेंड्स कितना होगा, चार का भाग जब बारह में देंगे तो कितना होगा, चार तीन बारह, यानी तीन आता है। इस तीन का गुणा किसमें करना है, इसके अंश में, यानी जिसका जिस हर का भाग इसमें देते हैं और जितना आता है उसके अंश में गुणा करना पड़ता है। तो चार का भाग बारह में दिए तो आया तीन आपका, इस तीन का गुणा चौदह में करेंगे, यानी चौदह का गुणा तीन में कीजिए तो चौदह तीन बयालीस, अब बयालीस आया बयालीस लिख लीजिए।
फ्रेंड्स धन का चिन्ह है तो धन का दीजिए। ये आपका फर्स्ट मेथड है फ्रेंड्स। अब देखिए इसमें क्या करना है कि छः का भाग बारह में देंगे, तो जब छः का भाग बारह में देंगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स, आपका दो आएगा। इस दो का गुणा किसमें करना है, इस दो का गुणा आप इस तेरह में करेंगे। इसलिए जब जिस हर का भाग देते हैं यहाँ पे जितना आता है उसके अंश में गुणा करना पड़ता है। तो छः दुना के बारह दो आया। अब दो का गुणा तेरह में करेंगे कितना आएगा फ्रेंड्स, तेरह दुना के छब्बीस। तो तेरह दुना के कितना होगा फ्रेंड्स, छब्बीस होगा। धन का चिन्ह धन का देंगे। देखिए बारह का भाग बारह में देंगे कितना आएगा, एक आएगा। एक का गुणा आप किसमें कर देखिए, देखिए बारह का भाग बारह में दिए तो एक आया। एक का गुणा किसमें करेंगे, एक का गुणा करेंगे यहाँ पे हम तेरह में। तो जब तेरह में करेंगे तो कितना होगा, तेरह का ये तेरह। अब क्या करना होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे सभी को जोड़ दीजिए। देखिए जोड़ जोड़ दीजिए, तो दो छः आठ, आठ तीन ग्यारह के एक, हासिल एक लगा आपका, चार दो छः, छः एक सात, सात एक आठ, आठ बटा के बारह, आठ बटा के बारह हो गया फ्रेंड्स। जब ये आठ बटा के बारह हुआ, देखिए यानी कि इक्यासी बटा के बारह हो गया। अब इसको मिश्र संख्या, जैसे ये दिया है मिश्र संख्या, इसी के रूप में लिखना है। कैसे लिखेंगे फ्रेंड्स, इसको लिखने का तरीका भी यहाँ पे बता देते हैं। तो इसमें करना क्या होता है कि जैसे ये हर है, बारह का इक्यासी में भाग दीजिए। जब बारह का भाग इक्यासी में देंगे तो कितना होगा, देखिए बारह छक बहत्तर, बारह सात चौरासी से ज़्यादा हो गया, बारह छक बहत्तर, बारह छक बहत्तर, तो ग्यारह में से दो गया नौ हो गया, ये कट गया, यानी कितना हो गया। अब इसको लिखते कैसे हैं फ्रेंड्स, इसको भी पता होना चाहिए। लिखने का तरीका जो यहाँ पे आता है इसको सही बटा में लिखते हैं, यार ये से लिखेंगे और बीच में ऐसे खींचेंगे, ठीक है। और जो यहाँ पे होता है शेषफल जो बचता है इसके अंश में लिखते हैं, और जिसका भाग देते हैं उसको हर में लिखते हैं। तो कितना हो गया, छः सही नौ बटा के बारह। तो इसका आंसर आपका कितना आया फ्रेंड्स, छः सही नौ बटा के बारह। तो इसका आंसर आया छः सही नौ बटा के बारह। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट मेथड देखते हैं और नेक्स्ट मेथड से इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो चलिए नेक्स्ट मेथड मेथड देखते हैं। फ्रेंड्स आपका ये सेकेंड मेथड है, इसको कैसे सॉल्व करते हैं देखिए। उस इसके पहले ऊपर हम फर्स्ट मेथड बताते हैं, इसका सेकेंड मेथड। सेकेंड मेथड में क्या करते हैं फ्रेंड्स, इसको पहले समझ लेते हैं। जैसे कोई संख्या दिया है दो सही दो बटा के चार, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इस संख्या को हम अलग अलग लिख लिख कैसे सकते हैं। देखिए इसको अलग लिखना होगा तो दो प्लस, देखिए जहाँ ये प्लस का चिन्ह देंगे और दो बटा के चार लिखेंगे, दो प्लस दो बटा के चार, इस तरह इसको अलग अलग भी लिख सकते हैं। ये पता होना चाहिए कि इसको अलग अलग भी किस तरह लिखते हैं। तो इसी तरह इस सबको अलग अलग लिखिए। देखिए कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे तीन, यहाँ प्लस देंगे और दो बटा के चार करेंगे, प्लस यहाँ दो देंगे, यहाँ धन का चिन्ह देंगे, एक बटा के छः करेंगे प्लस। इसी तरह इसको लिखना है तो कैसे लिखें, एक लिखेंगे और इसके स्थान पर प्लस देंगे और एक बटा के बारह लिखेंगे फ्रेंड्स। चलिए अब देखते हैं सभी संख्याओं को जो भिन्न का है एक कोष्टक में लिख लीजिए और सभी जैसे ये तीन है दो है एक कोष्टक में लिखिए। देखिए कैसे लिखेंगे, तीन प्लस दो प्लस एक, एक कोष्टक में हो गया और धन का चिन्ह है धन का दे दीजिए और अगले कोष्टक में दो बटा के चार लिखिए, एक बटा के छः लिखिए, एक बटा के बारह लिखिए। फ्रेंड्स ये ये देखिए तीन दो पाँच पाँच एक छः, इसको जोड़ दीजिए कितना होगा, तीन दो पाँच पाँच एक छः, ये आपका छः हो गया। धन का चिन्ह है धन का दीजिए और फ्रेंड्स इसको सॉल्व कीजिए। देखिए हर अलग अलग है, इसका चार छः और बारह का एलसीएम निकालेंगे कितना आ गया फ्रेंड्स आपका आ जाएगा। अभी ऊपर निकाले थे चार छः और बारह का एलसीएम कितना आया था, तो बारह आया था। अब जब चार का भाग बारह में देंगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स, तो चार तीन बारह तीन। अब तीन का गुणा किसमें करेंगे, इसके अंश में। जब तीन का गुणा अंश में करेंगे तो कितना होगा, तीन गुना के छः, यानी देखिए चार का भाग बारह में देते हैं और जितना आता है इसके अंश में गुणा कर देते हैं, तो चार तीन बारह, तीन गुना के छः प्लस छः का भाग बारह में देंगे कितना का छः दूना के बारह, दो आ गया फ्रेंड्स। अब इस दो का गुणा किसमें करना है, इसके अंश में, दो एक ये दो, धन का चिन्ह धन का दीजिए। बारह का भाग बारह में देंगे कितना आएगा फ्रेंड्स, एक आएगा। एक का गुणा किसमें करेंगे, देखिए बारह का भाग बारह में दिए हैं तो एक आया है, इस एक का गुणा किसमें करेंगे, इसके अंश में, जो यहाँ पे होता है अंश में उसमें करते थे। एक का गुणा एक में करेंगे कितना आएगा, एक आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये तो छः है, धन का चिन्ह धन का दीजिए। अब इसको जोड़ दीजिए, छः दो आठ के नौ, नौ बटा के बारह। और जब ये नौ बटा के बारह आ गया तो इसका आंसर बस आपको हो गया, कहीं भाग नहीं देना, बस ये प्लस का चिन्ह प्लस का चिन्ह हटा दीजिए। तो कैसे लिख सकते हैं इसको, इसको छः, देखिए नौ है, नौ लिखिए और बारह लिख दीजिए। ये आपका सेकेंड मेथड था। फर्स्ट मेथड से सिंपल आपका सेकेंड मेथड पड़ता है इस, इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। फ्रेंड्स तो ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और जहां तक हो सके अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। Thanks for watching.